अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। 16 टीमों के बीच यह बड़ा टूर्नामेंट खेला जाएगा। पिछले विश्व कप को पृथ्वी शॉ की कप्तानी में भारतीय टीम ने जीता था। इस बार प्रियम गार्ग को टीम की कमान दी गई है। सबसे ज़्यादा चार बार टीम इंडिया इस खिताब को अपने नाम कर चुकी है। उम्मीद करते हैं कि भारत पांचवीं बार इस खिताब को अपने नाम करे। यदि आपको भी लगता है कि टीम इंडिया इस बार अंडर 19 विश्व कप जीतेगी तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अंडर 19 विश्व कप ने टीम इंडिया को कई ऐसे खिलाड़ी दिए हैं जिन्होंने भारतीय टीम को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया है। लेकिन क्या आपको पता है कि जूनियर विश्व कप के 32 साल के इतिहास में 12 में से सिर्फ पाँच कप्तान ही भारतीय टीम में अपनी जगह बना पाए हैं, जबकि सात कप्तानों को टीम इंडिया की नीली जर्सी पहनने का सौभाग्य नहीं मिला। आइए इन कप्तानों के बारे में जानते हैं। इस फहरिस्त में पहला नाम है एम सेंथिलनाथन का। भारत ने पहली बार साल 1988 में तमिलनाडु के सेंथिलनाथन की कप्तानी में विश्व कप खेला था। टीम पहले ही संस्करण में छठे स्थान पर रही थी। सेंथिलनाथन ने प्रथम श्रेणी में सैंतीस मैचों में 31 के औसत से 1615 रन बनाए हैं। इस खिलाड़ी को कभी भी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने का मौका नहीं मिला। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और दूसरा नाम है अमित पगनिश का। उन्नीस में दूसरा अंडर 19 विश्व कप खेला गया। भारतीय टीम की कमान मुंबई के अमित पगनिस के हाथों में दी गई। टीम दूसरे दौर तक ही पहुंच पाई और बाहर हो गई। पगनिस ने छह मैचों में उनतीस के औसत से 175 रन बनाए थे। अमित के साथ टीम में हरभजन सिंह और वीरेंद्र सहवाग भी थे। इन दोनों खिलाड़ियों को तो सीनियर टीम की नीली जर्सी पहनने का गौरव मिला, पर अमित की किस्मत नहीं चमकी। इस फहरिस्त में तीसरा नाम है रविकांत शुक्ला का। रविकांत शुक्ला को साल 2006 में अंडर 19 विश्व कप टीम की कप्तानी दी गई थी। रविकांत की कप्तानी में टीम ने फाइनल तक का सफर तय किया था, लेकिन टीम फाइनल में पाकिस्तान से हार कर खिताब नहीं जीत पाई। कप्तान ने छह मैचों में तिरपन रन बनाए। उनके खराब प्रदर्शन की वजह से ही रविकांत कभी भारतीय टीम का हिस्सा नहीं बन पाए। चौथे नंबर पर नाम है अशोक मनेरिया का। साल 2010 अंडर 19 विश्व कप में जूनियर टीम इंडिया छठे स्थान पर रही थी। अशोक मनेरिया ने भारत का नेतृत्व किया था। मनेरिया भी टीम इंडिया के लिए कोई भी मैच खेलने में नाकाम रहे। मनेरिया ने प्रथम श्रेणी में इकतालीस की औसत से दो हज़ार अट्ठासी रन बनाए हैं। लोकेश राहुल और मयंक अग्रवाल भी इसी टीम का हिस्सा थे। इन दोनों को तो अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने का मौका मिला, लेकिन मनेरिया कभी भी सीनियर टीम का हिस्सा नहीं बन पाए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और पांचवा नाम है उन्मुक्त का। उन्मुक्त ने अपनी कप्तानी में भारत को साल 2012 में अंडर 19 विश्व कप का खिताब दिलाया था। उन्होंने करीब 50 की औसत से 246 रन बनाए थे। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ फाइनल में नाबाद 111 रनों की पारी खेली थी। इसके बाद वह अपने खेल में एकाग्रता नहीं रख पाए और टीम इंडिया के लिए खेलने की उनकी हसरत अधूरी ही रह गई। इस फहरिस्त में छठा नाम है विजय जोल का। महाराष्ट्र के बल्लेबाज विजय जोल को साल 2014 में अंडर 19 टीम की कप्तानी दी गई थी। भारतीय टीम पांचवें स्थान पर रही थी। विजय जोल की कप्तानी में कुलदीप यादव भी खेले थे। कुलदीप तो इस समय भारतीय टीम का हिस्सा हैं, लेकिन विजय के लिए यह अब भी एक सपना ही है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस फहरिस्त में अंतिम नाम है ईशान किशन का।
विकेटकीपर बल्लेबाज ईशान किशन साल 2016 में खेले गए विश्व कप में अपनी टीम को फाइनल तक ले गए थे, लेकिन चैंपियन नहीं बना पाए थे। इसी टीम में उनके साथ विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत भी थे। ऋषभ पंत तो इस समय भारतीय टीम का हिस्सा है, लेकिन ईशान किशन अब भी इस इंतजार में हैं कि उन्हें अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने का मौका मिले। वैसे आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि किस खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला खेलने का मौका मिलना चाहिए था। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।